मा, अब तो छे महीने का हो गया हूं, मा, कुछ मज़ेतार खाने को दो ना अले, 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 चल, तेरा हाफ हैपी बड़े मनाते हैं, खिचडी तुझे खिलाते हैं छे महीने के शिशु को दूद के साथ साथ पौश्टिक खाना भी चाहिए जैसे गाड़ी दाल के साथ चावल, हरी सबजियां, खिचडी, पीले और नारंगी, फल और सबजियां, दही, घी और तेल शुरू में तीन से चार चम्मच खिलाएं, धीरे धीरे मात्रा बढ़ाएं, एक कटोरी दिन में दो बार खिलाएं साथ से आठ महीने के बच्चे को दो कटोरी, नौ से ग्यारा महीने के बच्चे को तीन कटोरी, और बारा से चौबिस महीने के बच्चे को चार से पांच कटोरी खिलाएं रोते हैं, उगलते हैं, नचाते हैं, दोडाते हैं, खाना देखकर इमू बनाते हैं आप ही बताएं, फिर क्या करें? अरे, बच्चे की भूग के इशारे समझो खेल कूच से बहला फुसला के खाना कहिलाओ घर के सदस्य की मदद से बच्चे को बहला के खिलाओ पहले दूद पिलाओ, फिर खाना खिलाओ और जब बच्चा बीमार पड़ जाए, खाना ना खाए, तब तब उन्हें जादा से जादा मात्रा में मा का दूद पिलाएं और जब बच्चा ठीक हो जाए, तो उसे एक कटोरी खाना जादा खिलाएं ताकि बच्चा फिर से हटा कटा तंदुरुस्त हो जाए तभी तो सभा लगी है ध्यान से सुनना आखे कान खोल के सुनना प्रोशन से ना जूजे मुन्ना सभा लगी है ध्यान से सुनना सभा लगी है सभा लगी है